JHALAK LIFESTYLE JYOTISH channel के सभी व्यूअर्स को, छोटे बड़े बुजुर्ग बच्चे नौजवान, आप सभी का स्वागत है। आज का विषय DIABETIC पेशेंट्स के। दोस्तों, जैसा आप जानते ही हैं कि मेरे वीडियो चैनल का मेन उद्देश्य जो है वो डिजीजेस के ऊपर, बीमारियों के ऊपर तरह-तरह की REMEDIES को लेकर आना, चाहे वह हस्त मुद्राएं हों, चाहे वह हर्बल REMEDIES हों, हर्बल सोप्स हों, चाहे हर्बल अदर प्रोडक्ट्स हों या ECO-FRIENDLY remedy प्लांट्स लगाने की हों। आपने अब तक देखा होगा मैंने सभी प्रकार की REMEDIES दी हैं। तो दोस्तों आइए, आज जो DIABETIC है, डायबिटीज एक ऐसी बीमारी हो गई है कि ऑलमोस्ट अगर आप लाइन से देखना शुरू करें अपने गली मोहल्ले आसपास में, सेक्टर, कहीं पर भी, तो ऑलमोस्ट हर दूसरे घर में आपको कोई ना कोई DIABETIC पेशेंट हो जाएगा, मिल जाएगा। और ऑलमोस्ट हर फोर्थ house में जो है एक सीवियर DIABETIC पेशेंट होगा, जिनके की 500 से ऊपर डायबिटीज होगी। दोस्तों इसके ऊपर आज बहुत ही सुंदर मैं remedy बताने जा रही हूँ। एक तो तीन प्रकार के सॉल्ट, अगर आपके माता या पिता, मम्मी या पापा में से किसी को भी अगर डायबिटीज है तो आप सजग हो जाएं। आपकी एज कुछ भी हो, चाहे 18, 20, 25, कुछ भी एज हो आपकी, आप सजग हो जाएं। आपको अभी से प्रिकॉशन लेना है और अपनी डाइट पैटर्न में ये चेंजेस लाने हैं। और ये जहां पर भी आप रहें, तो यहाँ मैं बताने वाली हूँ, वो वास्तु के करेक्शन आपको कर ही लेने हैं, चाहे अभी आपको परेशानी आई है या नहीं आई है। अगर आपके मम्मी पापा में से कोई भी एक DIABETIC है तो। नंबर 2, अगर आपके पास हॉरोस्कोप है और आपके हॉरोस्कोप में चंद्रमा जो मून है वो इवन नंबर में लिखा हुआ है, जैसे कि 2 नंबर 4, 6, 8, 10 या 12, इसमें अगर चंद्रमा लिखा हुआ है तो भी आप सजग हो जाएं, आप इन REMEDIES को यूज कर सकते हैं। थर्डली, अगर आपका लगन जो फर्स्ट house होता है, जो पहला घर शुरू होता है जहां से हॉरोस्कोप, वह अगर इवन नंबर में है, वही 2, 4, 6, 8, 10, तो भी आपको ये REMEDIES यूज करनी। अब जब चंद्रमा की मैंने बात कही कि दो चार छः में, तो इसका मतलब ये कि आपकी राशि जो है वह वृष राशि है या कर्क राशि है या वर्गो या वृश्चिक स्कॉर्पियो या मकर कैप्रिकॉन और पाइसिस। These kind of अगर आपकी राशियां हैं तो ये हम मून से देखेंगे, सोलर से नहीं देखेंगे, हम डेट ऑफ बर्थ से नहीं देखेंगे, हम ये चंद्रमा की उपस्थिति से देखेंगे। अगर ऐसा है तो आपको सजग होना है और आपको डायबिटीज से बचने के लिए ये REMEDIES आपको कर लेनी है। सबसे पहले जो मैंने कहा कि तीन प्रकार के सॉल्ट, नमक, आपको जो नॉर्मल सॉल्ट है वो बिल्कुल आपको छोड़ देना है, नंबर वन। नंबर टू, अब आपको खाना कौन कौन सा है, अपनी डाइट में कौन कौन से आपने नमक लाने हैं। एक सेंधा नमक, दूसरा काला नमक, तीसरा जो साबुत डली वाला नमक होता है, मोटा मोटा जो नमक होता है जिसे हम देसी नमक कहते हैं या डली वाला नमक कहते हैं, उसके गोल गोल मोटे मोटे आपको डेले बाजार में मिलते हैं। आपने वह नमक लेना है। ये तीन प्रकार के नमक आप अपने खाने में लाए, दाल, सब्जी, रायता जैसे भी है, नींबू पानी, लिक्विड, कोई भी चीज आप ले रहे हैं तो इन तीन नमक को ही आपको यूज करना है और तीनों को आपने लेना है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे कैसे यूज करना चाहते हैं। आप कौन सा नमक जो है, डली वाला नमक जो है सब्जी में डाल सकते हैं, जो लिक्विड चीजें आप बना रहे हैं उसमें डाल सकते हैं, और जो काला नमक है वह आप चाट में, चटनी में या फ्रूट चाट में इस तरह से आप काला नमक खा सकते हैं। तीसरा, सेंधा नमक भी इसी प्रकार से आप स्नैक्स में डाल सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे कैसे डिवाइड करते हैं, लेकिन आप एक ये रूटीन बनाएं कि ये तीनों ही नमक, तीनों प्रकार के नमक आपने किसी ना किसी तरह से दिन भर में खाने हैं और नॉर्मल सॉल्ट बिल्कुल नहीं खाना है अगर आप डायबिटीज से बचना चाहते हैं तो। तीन पहले मैंने ऑप्शंस आपको बता दिए कि अगर मम्मी पापा में से किसी एक को है डायबिटीज है, या आपकी जो है राशियां जो है वो इवन नंबर में है, सम नंबर में है, दो चार छः आठ। इसी प्रकार से अगर लगन आपका इन राशियों से दो चार छः आठ से शुरू हो रहा है तो आपको ध्यान रखना है। अब एक remedy इस प्रकार से आप एक कांच की बोतल लेंगे, उसमें कॉर्क लगा हुआ होना चाहिए, इसमें आपने तीनों ही प्रकार के नमक भर लेने हैं, ब्लैक, सेंधा नमक और ऊपर डली वाला नमक, ये तीनों ही आपने रख लेने हैं। और जिसको कि प्रॉब्लम है, डायबिटीज है, उनके कमरे में आप इसको रखते हैं। और अगर अभी किसी को शिकायत नहीं है तो आप अपने ड्राइंग रूम में या लिविंग रूम में भी इसे रख सकते हैं।
इसी प्रकार से एक और, यहाँ मैं कोई एडवर्टीजमेंट नहीं करने जा रही हूँ, आपको बताने जा रही हूँ। इसी प्रकार से एक और सॉल्ट आता है ताकि आपको समझ में आ जाए, जैसे कि लवण भास्कर चूर्ण। तो ये आपने लवण भास्कर जो है चूर्ण आपने जरूर अपनी डाइट में ले आना है। अब बात करते हैं वास्तु के ऑप्शंस में। वास्तु में आप क्या करेंगे, अपने छत पर अगर जिस घर में भी डायबिटीज पेशेंट है कोई, तो उस घर में जो आपकी पानी की टंकी हो आप उसको स्क्वायर कर दें, वह टंकी जो है एकदम गोल न रखें। और विशेष ध्यान दें कि आपकी जो पानी की टंकी है वह साउथ ईस्ट में या साउथ वेस्ट में न रखी हुई हो। अब ये डायरेक्शन आप कैसे देखेंगे, मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया, आपके यहाँ जिस घर में आप जहां पे भी रहते हैं, आप खड़े होकर के देखें कि सुबह मॉर्निंग में ईस्ट में सूरज जो है ईस्ट में आता है तो सूरज किधर से दिखाई दे रहा है। जिधर से सूर्य आपको दिखाई देते हैं वह उधर की तरफ आप मुंह करके खड़े हो जाइए, वह आपकी ईस्ट डायरेक्शन है। आपकी बैक में पीठ की साइड में वेस्ट डायरेक्शन है और आपके लेफ्ट हैंड में नॉर्थ डायरेक्शन है और आपके राइट हैंड साइड में साउथ डायरेक्शन रहेगी। तो ये आपकी डायरेक्शंस रहेंगे जिस घर में भी, जिस मकान में जहां आप रह रहे हैं। इसी प्रकार से आप अपने घर के हर कमरे की डायरेक्शन को आप इस तरह से देख लेंगे। तो आपने साउथ वेस्ट डायरेक्शन जो है उस डायरेक्शन को भारी रखना है। आप वहां पर साउथ वेस्ट डायरेक्शन में अपना फर्नीचर, बेड, दीवान लगा सकते हैं, उसको भारी रखना है। अगर ऐसा संभव नहीं है, अगर खुला एरिया है तो आप वहां पे साउथ वेस्ट में और कुछ ना करें, जो स्टोन्स होते हैं, पेबल्स होते हैं, छोटे-छोटे पत्थर होते हैं, आप उनका एक ढेरी बना दें, ढेरी लगा दें उसको वहां से, ताकि उसका वेट हो जाएगा और थोड़ा ऊंचा हो जाएगा। दूसरा, आपका जो नॉर्थ वेस्ट है, इसी तरह से आप देखेंगे, जब मैंने आपको बताया कि लेफ्ट हैंड में आपके नॉर्थ है तो नॉर्थ वेस्ट का और आपके बैक में जो वेस्ट है, पश्चिम दिशा है, तो उत्तर पश्चिम दिशा का जो कोना है वहां पर आप एक नीले रंग के फूलों का आर्टिफिशियली चाहे लगा लें, आर्टिफिशियल फ्लावर्स ब्लू कलर के हों, उनका फ्लावर पॉट आप वहां पे रखें, उत्तर पश्चिम में, नॉर्थ वेस्ट में। और जो पॉट हो, कोशिश करें कि जो पॉट हो वह भी आपका ब्लू कलर का हो। इसी प्रकार से अगर नॉर्थ वेस्ट में आपकी खुली जगह है, गार्डन है या कोई आपकी बालकनी है, खुली जगह है, तो नॉर्थ वेस्ट में आप अपने जो पॉट होते हैं, मिट्टी के पॉट होते हैं, मिट्टी वाले लें या कंक्रीट के लिए, प्लास्टिक पॉट नहीं होने चाहिए, उन पॉट को भी आप जो है ब्लू कलर करके आप वहां पे नॉर्थ वेस्ट में ब्लू कलर के पॉट रखें। दोस्तों ये हुई वास्तु की REMEDIES. अब खाने में, खाने में आपको क्या करना है, जैसे कि नमक के बारे में मैंने बता दिया, तीन प्रकार के नमक, और ये नमक आपको भर करके भी रखने हैं। जितने भी सिंथेटिक प्रोडक्ट्स हैं, आप जहां तक संभव हो सके आप वो लेना बंद कर दें। कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, जूसेस हैं, जैम्स हैं, प्रोसेस्ड फूड, पैक्ड फूड जितना भी है आप कम से कम कर दें। अगर आपके घर में कोई भी व्यक्ति DIABETIC है तो आप सजग हो जाएं। मम्मी या पापा में से कोई भी है या दोनों भी हो सकते हैं, तो उस केस में आपको बहुत सजग हो जाना है। आज की तारीख में बहुत यंग एज में भी 28, 30, 35 वर्ष की उम्र में भी DIABETIC पेशेंट्स हो रहे हैं, लोगों को डायबिटीज हो रही है। तो इसलिए दोस्तों आपको अपने बचाव भी करना है और प्रिवेंशन भी लेना है, प्रिकॉशन भी लेनी है, और जिसको हो गया है उनके लिए भी, ताकि उनकी ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन ना हो और ज़्यादा खराबी ना हो, तो उनको भी खाने पीने में प्रोसेस्ड फूड को, जितना भी प्रोसेस्ड फूड है किसी भी फॉर्म में हो, देयर इज अ लिस्ट, अगर मैं बोलती जाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आप समझ गए होंगे सिंथेटिक प्रोसेस्ड फूड जितना भी है आप जितना कम कर सकें, और कलरफुल आइटम्स, जितने भी कलरफुल मटेरियल हैं वो आप कम से कम खाएं। लेकिन आपको फ्रूट्स जो हैं वो कलरफुल खाने हैं, जैसे कि पपाया है वह आप खाएं, सेब खाएं, इस तरह के फ्रूट्स, आलू बुखारा खाएं, बहुत अच्छा फ्रूट है आलू बुखारा, बहुत ही लाभदायक, आलू बुखारा खाएं। इस तरह से आपने फ्रूट्स कलरफुल लेने हैं। और सलाद का फॉर्म में खीरा है जो भी अवेलेबल हो, और एक आज की तारीख में सीजन में सिंघाड़ा आ रहा है, सिंघाड़ा अपने आप में बहुत ही अच्छी चीज़ है। आप किसी भी प्रकार से लें, कच्चा खा सकते हैं कच्चा खाएं, कच्चा नहीं खा सकते तो आप उबाल के खा लीजिए, उसमें हल्का सा नींबू नमक डाल करके चटनी बस सॉस जैसा बना के खा लीजिए, चाट जैसा बना के खा लीजिए। अगर नहीं वो भी संभव नहीं है तो आप जो है उसके आटे की रोटी बना के खा सकते हैं। सिंगाड़े का आटा इजीली अवेलेबल है तो आप उसकी रोटी खाएं। ये अपने आप में बहुत पौष्टिक और सिंपल और बहुत ही अच्छा पदार्थ है खाने के लिए। इस तरह से दोस्तों ये तीनों ही प्रकार के मैंने आपको वास्तु, डाइट पैटर्न और प्रिकॉशन, प्रिवेंशन और वास्तु जो आपको सॉल्ट जो है किस तरह से खाना है और किस तरह से आपको रखना है, ये तीनों ही चीजें मैंने आपको बता दी। तो उम्मीद है, आशा करती हूँ कि आप इसको फॉलो करेंगे, आप इसे पसंद करेंगे, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे। अब हम बात करते हैं लास्ट फोर्थ remedy जो है ECO-FRIENDLY remedy. जैसे कि मैं अक्सर बताया ही करती हूँ आपको, यहाँ पर आपने क्या करना है, मिले जुले फ्लावर्स, इस समय में देखिए फ्लावर्स बहुत सारे अवेलेबल हैं, लाल, नीले, पीले, हर प्रकार के, हर प्रकार के रोज भी हैं अवेलेबल हैं, तो कोई ना कोई आप रोज ले लें। गेंदे के पौधे हैं, गेंदे के फ्लावर्स भी हैं और नीले रंग के भी हैं, पर्पल कलर के भी हैं, हर तरह के आजकल फ्लावर्स जो है अवेलेबल हैं। आप किसी भी प्रकार के छह पौधे अलग-अलग तरह के मिक्स मैच करके आप छह प्रकार के फूलों वाले पौधे जो है किसी भी धर्म स्थान के बाहर लगा दें।
पॉट में रख करके भी आप पॉट भी एज इट इज रख के आ सकते हैं। नहीं, अगर कच्ची जमीन है तो धर्म स्थान में, अगर पॉसिबल नहीं है धर्म स्थान में तो आप किसी भी पब्लिक प्लेस पे, किसी भी पार्क में लगा दें, वहां पर ये लगा दें। और कम से कम, कम से कम फिर ग्यारह दिन इन पौधों को आप जरूर देखें। अगर आपके घर में बुजुर्ग हैं जिनको डायबिटीज की प्रॉब्लम है, वो खुद नहीं जा सकते तो कोई बात नहीं, घर के दूसरा सदस्य जो है जाकर के डेली उनके हाथ से पानी, जैसे आपने बॉटल भरी, आप उनका हाथ लगवा लीजिए। जिनको बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ है, अगर कोई बुजुर्ग है तो वो नहीं जा सकते हैं, तो आप जो है वो ले जा करके उन पौधों को आपने जल डाल देना है। तो कम से कम ग्यारह दिन ये जल जरूर डालें और कोशिश करें कि किसी धर्म स्थान के बाहर रखे जाएं तो अति अति उत्तम और अच्छा जल्दी लाभ होगा आपको। अगर ऐसा संभव नहीं हो तो आप पार्क में भी, खुली स्पेस में भी लगा सकते हैं, लेकिन अपने घर में नहीं लगाने हैं। ऐसा नहीं करना है कि आप अपने बगीचे में लगा लें, अपने में नहीं लगाना है। पब्लिक प्लेस होना चाहिए, ओपन प्लेस होना चाहिए, खुली जगह होनी चाहिए, वहां पर आप लगाएंगे इन फूलों के पौधों को। इस प्रकार से दोस्तों इस वीडियो को आशा करती हूँ ये ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो आप शेयर करें और बहुत ही शुभकामनाएं देती हूँ और प्रभु से यही प्रार्थना कि सभी को लाभ हो। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।